Hanuman Ji ने क्यों अपना सीना चीरा था? पौराणिक कथा के अनुसार एक बार की बात है, भगवान राम के राज्याभिषेक के बाद दरबार में उपस्थित सभी लोगों को उपहार दिए जा रहे थे। इसी दौरान माता सीता ने रत्न जड़ित एक बेशकीमती माला Hanuman Ji को दी। उस माला को लेकर Hanuman Ji थोड़ी दूर पर गए और उसे अपने दांतों से तोड़ते हुए बड़ी गौर से माला के मोती को देखने लगे। उसके बाद एक एक कर उन्होंने सारे मोती फेंक दिए। Hanuman Ji को ऐसा करते देख पूरी सभा हैरान थी और माता सीता भी क्रोधित थी कि उनके दिए हुए उपहार का इतना अपमान। परंतु भगवान राम इस सब को देखकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। उनके इस व्यवहार को देखकर सभा में उपस्थित कुछ लोगों ने Hanuman Ji को उपहार के इस अपमान का कारण पूछा। तब श्री Hanuman Ji ने बड़ी विनम्रता से कहा कि मैं तो इन कीमती मोतियों में अपने प्रभु श्री राम और माता सीता को ढूंढ रहा हूँ, परंतु मुझे अभी तक किसी भी मोती में प्रभु राम और माता सीता के दर्शन नहीं हुए, इसलिए ये मोती मेरे लिए बेकार है, क्योंकि जिस वस्तु में मेरे राम नहीं वो मेरे लिए व्यर्थ है। Hanuman Ji की इस बात पर पूरी सभा में हलचल होने लगी। कुछ हंसने लगे, कुछ व्यंग करने लगे, कुछ ने तो यहाँ तक कह दिया, इसका अर्थ ये हुआ कि प्रभु श्री राम और सीता आपके रोम रोम में वास होना चाहिए, यदि नहीं है तो आपका ये शरीर भी व्यर्थ है। ऐसा सुनकर Hanuman Ji महाराज ने भरी सभा के सामने अपना सीना चीर के अपने हृदय में विराजित प्रभु राम और माता सीता के दर्शन समस्त सभा को कराए। ये दृश्य देखकर समस्त सभाजन राम भक्त Hanuman Ji की जय जयकार करने लगे।